हेलो माय डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या एक होस्ट chamet एप्लीकेशन में multiple number of face verification कर सकती है। यानी कि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या एक होस्ट chamet एप्लीकेशन में दो या तीन आईडी रन कर सकती है, दो या तीन आईडी चला सकती है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम सीखते हैं कि उसके लिए सबसे ज़रूरी है फेस वेरिफिकेशन होना। अगर आपका फेस वेरीफाई नहीं होता है तो आपकी अर्निंग आपके अकाउंट में नहीं आती है। तो सबसे पहले फेस वेरिफिकेशन की प्रोसेस सीख लेते हैं। उसके लिए आपको क्लिक करना है अब माई एप्लीकेशन। जब आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं, वहाँ पर आने के बाद, सॉरी मैंने माई एप्लीकेशन बोला, माई अर्निंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। जब आप माई अर्निंग के ऊपर क्लिक कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। ये सारे ऑप्शन पे आने के लिए सबसे पहले लास्ट ऑप्शन पे आएँ। वहाँ पर आने के बाद माई अर्निंग ओपन करना है। माई अर्निंग ओपन करने के बाद आपको माई वॉलेट ओपन करना है। माई वॉलेट जब आप ओपन करते हैं तो वहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन ही आपको वहाँ पे फ़ोन नंबर और फिर आपके वहाँ पे फेस वेरिफिकेशन दिख जाता है, जो कि आपको यहाँ पर टिक मार्क है, यानी कि आप हमारा यहाँ पे फेस वेरिफिकेशन जो है सक्सेसफुल हो गया है। आपके सामने जो इश्यू आएंगे वो मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट्स में दिखा देता हूँ। जब आप वहाँ पर फेस वेरिफिकेशन करने जाएंगे दोस्तों, तो इस तरह की कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जिनको मैं स्टेप बाय स्टेप क्लियर कर देता हूँ। जब आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप बैक साइड में देखिएगा कि एक सर्कल ओपन हो गया है और उसमें आपका कैमरा ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखा आ रहा है कि एक्शन इज़ नॉट डिटेक्टेड, यानी कि इन्होंने अपने फेस को हाइड करा हुआ है मुझे स्क्रीनशॉट देने के लिए। तो यहाँ पर इनका कोई भी एक्शन डिटेक्ट नहीं हुआ है। तो आप यहाँ पर पीछे एक चीज़ देखिएगा और उसको थोड़ा समझिएगा कि प्लीज़ नोड हेड। तो यहाँ पर जो भी चीज़ें आपको लिखी हुई दिखेंगी वही आपको अपने फेस पे एक्शन करना है। नोड हेड यानी कि आपको गर्दन को ऊपर और नीचे करना है। अगर आपका दिखे कि लेफ्ट या राइट करें, टर्न हेड करें तो लेफ्ट और राइट, और अगर प्लीज़ ब्लिंक आई लिखा आए तो अपनी पलकों को झपकाइएगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है, दो चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं कि please be farther to the phone, यानी कि अपने फेस को फ़ोन से थोड़ा दूरी पर रखिए। और दूसरा लिखा है कि प्लीज़ ब्लिंक, यानी कि अपनी आंखों को झपकाइए। उसके बाद ये सर्कल आपका कंप्लीट हो जाएगा और आपका फेस वेरिफिकेशन हो जाएगा। लेकिन उसके बाद अगर आपको यहाँ पर लिखा आता है वेरीफाइंग और नहीं हटता है, ये इशू आपको आता है, तो आपको अपना पोस्टर अपलोड करना है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये प्रोसेस कंप्लीट करके आपको एप्लीकेशन के बैक साइड में आना है और उसके बाद आपको माई प्रोफाइल पर चला जाना है दोस्तों। फिर आपको माई प्रोफाइल में जाना है और वहाँ पर अपना एक पोस्टर अपलोड कर देना है। माई प्रोफाइल ओपन करेंगे और यहाँ पर सबसे ऊपर जो ऑप्शन आएगा पोस्टर या अवतार, इसमें आप अपनी एक फ़ोटो अपलोड कर दें। सिर्फ इतनी प्रोसेस आपको करनी है, आपका फेस वेरिफिकेशन हो जाएगा। अगर फिर भी आपका फेस वेरिफिकेशन नहीं होता है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सएप का लिंक डाल दिया, आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर दें, मैं आपका फेस वेरीफाई करवा दूंगा। क्योंकि यहाँ पर कई बार दिखा देखा जाता है कि यहाँ पर लिखा रहता है कि आपने पिछले फ़ोन में, पिछले अकाउंट में फेस वेरीफाई किया था, अभी आप नहीं कर सकते, ऐसा कोई भी इशू नहीं है।
अब हम बात करते हैं कि दो आईडीज़ के ऊपर कि क्या एक होस्ट दो आईडी रन कर सकती है। जी हाँ, वो रन कर सकती है, ठीक है, लेकिन आने वाले टाइम में उसको प्रॉब्लम हो सकती है। कैसे रन होंगी, यानी कि एक आईडी तो वो अपने फेस के साथ वेरीफाई करा के चला सकती है और दूसरी और तीसरी आईडी वो अपने फ्रेंड के साथ फेस वेरीफाई करा के उसको यूज़ कर सकती हैं। फ्रेंड से फेस वेरीफाई करा के उन आईडीज़ को भी एक होस्ट रन कर सकती है, इससे कोई इशू नहीं रहता है। तो उम्मीद है आप यहाँ से सीख गए होंगे कैसे एक होस्ट फेस फेस वेरीफाई कर सकती है और दो या तीन आईडी को रन कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.